जय हिंद दोस्तों। दोस्तों, कुछ लोग kejriwal को गालियां देते हैं। जो लोग गालियां देते हैं उन्हें kejriwal की महानता नज़र नहीं आती। दोस्तों, फ्री की बिजली, फ्री का पानी के बाद दिल्ली में उनके एक विधायक ने आग भी तो लगवाई थी, वो भी फ्री में ही लगवाई थी ना भाई। kejriwal सर को पता था कि एक दिन ऑक्सीजन की कमी से मौतें होने वाली है, तो उनके विधायक ने पहले ही मरवा दिए। फ्री की बिजली, फ्री का पानी के बाद अब kejriwal फ्री में ऑक्सीजन भी तो बांट रहे हैं, आपको पता नहीं है? अरे भाई, दिल्ली के हॉस्पिटल में ऑक्सीजन टैंक का वाल्व खुला छोड़ दिया जाता है ताकि लोग वातावरण में से डायरेक्ट ऑक्सीजन ले सके। देखा कितने महान है हमारे kejriwal सर। और बची हुई ऑक्सीजन उन्होंने सिलेंडर में भरकर अपने विधायक के घर रख दिया है, इमरान हुसैन के घर। ऑक्सीजन कंसंट्रेटर भी वहीं रखे हुए हैं, ब्लैक करने के लिए नहीं यार। क्या आप लोग भी कुछ भी कहते हो। क्या कह रहे हैं आप? बीस हजार का कंसंट्रेटर सत्तर हजार में बेच रहे थे। क्या यार, आप कुछ भी बोलते हो। आप मोदी के आदमी हो, है ना? आरएसएस वाले हो आप, bjp वाले हो आप। हमारे सर जी लोगों के रोजगार का भी बहुत ख्याल रखते हैं। केंद्र से ऑक्सीजन मांग लिया, उसी ऑक्सीजन को लाने के लिए जो टैंकर चाहिए थे उसके लिए देश के सभी राज्यों के प्रमुख अखबारों में रिश्वत दी। अरे यार, एडवर्टाइज दी। अगर टैंकर खरीदते तो दस टैंकर आ जाते और रोजगार किसी एक ही कंपनी को मिलता, लेकिन उतने ही पैसे में देश के सभी राज्यों के अखबार वालों को रोजगार दिया। ऐसे महान है हमारे kejriwal सर जी। माफ़ कीजिएगा, kejriwal सर बोल रहा था मैं। मोहल्ला क्लिनिक का नाम तो आपने सुना ही होगा, एकदम थर्ड क्लास मोहल्ला क्लिनिक है। अरे माफ़ कीजिएगा, वर्ल्ड क्लास मोहल्ला क्लिनिक है, जिसमें अमेरिका से भी लोग इलाज करवाने आते हैं। kejriwal खुद कह रहे हैं कि बाहर के लोग यहाँ दिल्ली में आकर वैक्सीन लगवा रहे हैं। बाहर के लोग? अरे बाहर के लोग से उनका मतलब है अमेरिका, ब्राज़ील, ब्रिटेन, फ्रांस के लोग भी वैक्सीन लगवाने दिल्ली में आ रहे हैं। और हाँ, दिल्ली वालों, फ्री बिजली और फ्री पानी के बाद अब सर जी फ्री कफन और फ्री लकड़ी भी देंगे। बस आप उन्हें अगली बार सेवा का मौका ज़रूर देना। जय हिंद।